हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ ब्रेड की चाट की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये बहुत टेस्टी और इजी है और ये बहुत ही खट्टी, मीठी, तीखी, इसमें सभी फ्लेवर्स हैं और उम्मीद करती हूँ कि मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आएगी। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिए और बेल आइकन पर प्रेस कीजिए ताकि आपको नए वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो आइए बनाना स्टार्ट करते हैं ब्रेड की चाट।
ब्रेड की चाट बनाने के लिए सबसे पहले हम ब्रेड को इस तरह से सर्कल में काटेंगे। आप इसे किसी कटोरी या ग्लास से भी काट सकते हैं। अब हम एक नॉन स्टिक पैन पर ये ब्रेड के स्लाइसेस रखेंगे और इन्हें ब्राउन होने तक सेकेंगे। हल्का सा प्रेस करते हुए हम इन्हें सेकेंगे ताकि ये जल्दी क्रिस्पी हो जाएं। अब हम इन्हें पलट देंगे और दूसरी साइड भी ब्राउन होने देंगे। हमारी ब्रेड दोनों साइड से अच्छे से क्रिस्पी हो गई है, तो अब हम इन्हें उतार लेंगे और एक प्लेट में रख लेंगे। अब हम इसके लिए टॉपिंग तैयार करेंगे। इसके लिए एक बाउल में मैंने ये आलू लिया है, जो ये दो छोटे उबले आलू हैं जो मैंने बारीक काट लिए हैं। एक बड़ा चम्मच बारीक कटा हुआ प्याज, एक चम्मच कच्ची अम्बी है बारीक कटी हुई, आधा टमाटर कटा हुआ और दो बड़े चम्मच खीरा बारीक टुकड़ों में कटा हुआ, एक हरी मिर्च, एक बड़ा चम्मच हरा धनिया, एक छोटी चम्मच चाट मसाला, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच काला नमक और सफ़ेद नमक अकॉर्डिंग टू टेस्ट। अब हम इसमें एक बड़ा चम्मच धनिया पुदीना की चटनी डालेंगे और दो बड़े चम्मच अमचूर की चटनी। इसकी रेसिपी मैंने पहले ही अपने चैनल पर दी हुई है, आप चेक कर लें। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और ये हमारी टॉपिंग तैयार है। अब हम ब्रेड की स्लाइस लेंगे और उस पर ये दो चम्मच भरकर हम ये स्टफिंग रखेंगे और हल्का सा प्रेस करते हुए इसे फैलाएंगे। इसी तरह से हमने सभी ब्रेड स्लाइसेस पर ये टॉपिंग लगानी है। अब हम इसके ऊपर थोड़ा-थोड़ा दही डालेंगे, तकरीबन एक चम्मच। आप ध्यान रखें दही गाढ़ा यूज़ करें। दही को थोड़ी देर छन्नी पर रख देंगे तो उसका एक्स्ट्रा पानी निकल जाता है। इस तरह से गाढ़ा दही तैयार हो जाता है। अब हम थोड़ी सी अमचूर की चटनी डालेंगे। और थोड़ी सी धनिया पुदीना की चटनी।
अब हम इसके ऊपर सजाने के लिए थोड़े से अनार के दाने डालेंगे और थोड़ी सी ये बेसन की नमकीन। आप चाहें तो यहाँ पर सेव या कोई भी और नमकीन यूज़ कर सकते हैं। और लीजिए, हमारी ये ब्रेड की चाट तैयार है। ये बहुत टेस्टी और हेल्दी है। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आएगी। तो अब मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए good bye and take care and thanks for watching.